हमारे सफर में आपका स्वागत है जहां हम भविशे के शहरों की खोज करेंगे। जरा सोचिए, भारत जैसे सांस्कृतिक रूप से विविद और समरिद इतिहास वाले देश में भविशे कैसा दिख सकता है। बड़ा रोमांचक लगता है ना? आज हम एक ऐसे विचार के बारे में गहराई से बात करेंगे जो भारत के शहरी भविशे को बदल सकता है, स्मार्ट शेहर यानि स्मार्ट सिटीज. अंध तक हमारे साथ बने रहें क्योंकि हम बताएंगे कि स्मार्ट शेहर क्या होते हैं, भारत के विकास के लिए वे इतने मेहित्वपून क्यों हैं और इस अवधारना के सामने क्या अनूठी चुनौतिया और अफसर हैं इस खोज में हम देखेंगे कि कैसे स्मार्ट शेहर, तकनीक, बुनियादी धांचे और शहरी नियोजन के माध्यम से एक बेहतर और अधिक सुविधाजंग शेहर बनाने का लक्षे रखते हैं हमारे सफर का मुख्य आकर्शन भारत में कुछ सफल स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट होंगे जो पहले से ही भविशे को बदल रहे हैं तो क्या आप इस खोज के लिए त्यार हैं? क्योंकि भविशे सिर्फ शहरों के निर्मान के बारे में नहीं है, यह स्मार्ट शहरों के निर्मान के बारे में है चलिए शुरू करते हैं भारत में चल रहे कई स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट्स में धोलेरा स्पेशल इन्वेस्टमेंट रीजन, सर और अमरावती सबसे अलग है गुजरात में स्थित धोलेरा सर एक ऐसे विजन से पैदा हुआ है, जो विश्वस्तरिय बुनियादी धांचे के साथ एक वैश्विक मैनुफैक्चरिंग हब बनाना चाहता है इस शेहर को शंगाई से च्छा गुना बड़ा बनाने की योजना है, जो इसे दुनिया के सबसे बड़े नियोजित शहरी विकासों में से एक बनाता है धोलेरा सकी एक प्रमुख विशेष्टा इसकी सस्टेनेबिलिटी पर ध्यान देना है हरी भरी इमारतों से लेकर अक्षे उल्जा सरोतों, अप्षिष्ट प्रबंधन प्रनालियों से लेकर जल संग्रक्षन तक, शेहर के हर पहलू को पर्यावरनिय प्रभाव को कम करने के साथ दक्षता और जीवन की गुनवत्ता बढ़ाने के लिए बनाया गया है दूसरी और, हमारे पास आंत्रप्रदेश की भविशे की राजधानी अमरावती है यह शेहर अत्यादुनिक तक्नीक और अभिनफ शहरी नियोजन की ताकत का वसीयत नामा है अमरावती को एक समावेशी शहर के रूप में बनाया गया है जो अपने सभी निवासियों को उनकी समाजिकार्थिक स्थिती की परवाह किये बिना उच्च जीवन स्थर प्रदान करता है इसकी सबसे अनूठी विशेश्टाव में से एक है कुशल सारवजनिक सिवाएं प्रदान करने के लिए सूचना और संचार प्रोध्योगी की ICT का बड़े पैमाने पर इस्तेमाल इसे सही माइने में एक डिजिटल शहर बनाना धोले रसर और अमरावती दोनों ही शहरी जीवन स्थर को बेहतर बनाने के लिए अत्यादुनिक तक्नीक का इस्तेमाल कर रहे है वे उर्जा के कुशल उप्योग के लिए स्मार्ट ग्रिड सिस्टम, आसान आवाजाही के लिए इंटेलिजिन ट्राफिक मैनेजमेंट सिस्टम और पानी के बेहतर उप्योग के लिए स्मार्ट वाटर सिस्टम को शामिल कर रहे है ये शहर शासन और सेवाओं से लेकर पर्यावरन और अर्थ विवस्था तक शहर के जीवन के हर पहलू को बढ़ाने के लिए डेटा और डिजिटल कनेक्टिविटी का उप्योग कर रहे हैं लेकिन जो चीज इन प्रोजेक्ट्स को सबसे अलग बनाती है वह है शहरी विकास पर उनका प्रभाव लोगों पर ध्यान देने वाले तरीके को अपना कर वे शहरी जीवन के बारे में हमारी सोच को बदल रहे हैं वे दिखा रहे हैं कि शहरों को न सिर्फ टिकाव और कुशल तरीके से विक्सित किया जा सकता है बलकि उन्हें समावेशी और समाजिक रूप से समान भी बनाया जा सकता है ये प्रोजेक्ट सिर्फ शहर नहीं बलकी एक एकोसिस्टेम है जिन्हें भविशे के विजन के साथ बनाया गया है हालांकि सभी महत्वा कंक्षी परियोजनाओं की तरह इनके सामने चुनोतियों का अपना सेट होता है स्मार्ट शहरों का विचार कितना भी आकरशक्यों नहो इसके साथ चुनोतियों का एक पूरा सेट आता है जैसे जैसे हम स्मार्ट शहरों की दुनिया में गहराई से उतरते हैं हमें उन बाधाओं को पहचानने की जरूरत है जो हमारे रास्ते में है सबसे पहली और यकीनन सबसे बड़ी चुनौती है अलागत एक स्मार्ट शेहर में परिवर्तन के लिए एक महत्वपून वित्तिय निवेश की जरूरत होती है यह सिर्फ बुनियादी धांचे के निर्मान के बारे में नहीं है यह हमारे शहरों के तानेबाने में ही उननत तकनीक को एकी कृत करने के बारे में है और यह कई क्षेतरों के लिए बहुत मुश्किल काम हो सकता है खासकर उन क्षेत्रों के लिए जो अभी भी स्वच्चता, आवास और स्वास्त्य सेवाओं से जुड़ी बुनियादी समस्याओं से जूज रहे हैं इसके अलावा बुनियादी धांचे के विकास का भी बड़ा काम है जरा सोचिए कि किसी मौझूदा शेहर को फिर से बनाकर उसे अत्यादूनिक तक्नीक से लैस करना पड़े इसकी उथल पुथल, व्यवधान और लगने वाले समय की कलपना कीजिए यह ऐसा है जैसे किसी मेराथन धावक की ओपन हार्ट सरजरी की जाए जब वह अभी भी दोड़ रहा हो इतना ही नहीं, इस बुनियादी धांचे को सभी लोगों के लिए शामिल करके सुलब बनाना बेहत ज़रूरी है फिर चाहे उनकी सामाजिकार्थिक स्थिती कुछ भी हो इसके अलावा, उस बात को न भूलें जो अक्सर नजरंदाज कर दी जाती है, डेटा सुरक्षा तकनीक के बढ़ते इस्तेमाल के साथ डेटा ब्रीच और साइबर हमलों का खत्रा भी बढ़ जाता है स्मार्ट शहरों के कामकाज के लिए जो बड़ी मात्रा में डेटा एकत्र और इस्तेमाल किया जाता है, वह हैकर्स के लिए सोने की खान हो सकता है इसलिए इस डेटा की सुरक्षा के लिए मजबूत सुरक्षा प्रनालियों का निर्मान करना अनिवारे है लेकिन ध्यान दीजिये, चुनौतिया कोई सड़क पर पड़े पत्थर नहीं है, वे केवल ऐसे इशारे हैं जो हमें बेहतर समाधान की ओर ले जाते हैं तो हम इन चुनौतियों का सामना कैसे कर सकते हैं? हमें रचनात्मक, नवीन और सहोगी तरीके से सोचने की जरूरत है हमें धन के लिए सारवजनिक निजी भागीदारी का लाब उठाने की आवशकता है हमें ऐसा बुनियादी धांचा तियार करने की जरूरत है जो बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जा सके, लचीला हो और सब को शामिल करता हो हमें साइबर सुरक्षा को प्रात मिक्ता देने और डेटा सुरक्षा में उनकी भूमिका के बारे में नागरिकों को शिक्षित करने की आवशकता है याद रखें, रोम एक दिन में नहीं बना था और नहीं हमारे स्मार्ट शेहर बनेंगे यह एक सफर है और हर सफर में उतार चखावाते हैं लेकिन जब तक हम अपनी निगाहे मंजिल पर टिकाए रखेंगे और मिलकर काम करेंगे हम इन बाधाओं को दूर कर सकते हैं इन चुनोतियों के बावजूद स्मार्ट शेहरों के संभावित लाब बहुत बड़े हैं और फ्रियश रोताओं यही इस यात्रा को शुरू करने के लायक बनाता है इन स्मार्ट शेहरों के केंदर में तकनीक और सस्टेनेबिलिटी अहम भूमिका निभाते हैं यह एक सिंफनी की तरह है जहां तकनीक कंड़क्टर, संचालक है और सस्टेनेबिलिटी वो तालमेल है जो संगीत को जीवन्त करता है एक ऐसे शेहर की कलबना करें जहां तकनीक रीड की हड़ी का काम करती है निर्बाद कनेक्टिविटी, डेटा संचालित निरने लेने और बेहतर जीवन्स तर को सक्षम करती है इंटरनेट अफ तिंग्स या आयोटी एक ऐसी तकनीक है जो शहरी परिद्रिशे को बदल रही है यह एक अद्रिश जाल है जो ट्रैफिक लाइट से लेकर पानी की आपूर्ती सिस्टम तक सब कुछ चोड़ता है आयोटी वास्तविक समय में शेहर के बुनियादी धांचे की निगरानी और प्रबंधन करने में हमारी मदद करता है दक्षता में सुधार करता है और कच्रे को कम करता है इसे शेहर का दिमाग समझें जो बड़ी मात्रा में डेटा को प्रोसेस करता है ताकि ट्रेंट का अनुमान लगाया जा सके, संसादनों को अनुकूलित किया जा सके AI से लैस सिस्टम ट्रैफिक की भीर का अनुमान लगा सकते हैं उर्जा के उप्योग को सही बना सकते हैं और यहां तक कि इमार्तों में होने वाली धंचागत खामियों का भी पता लगा सकते हैं और फिर एक चीज है बिग डेटा जो अगर आप चाहें तो शेहर की याददाश्ट है यह जानकारी का एक विशाल भंडार है जिसे हम बेहतर निरने लेने के लिए एकतर करते हैं उनका विशलेशन करते हैं और इस्तेमाल करते हैं बिजली की खपत से लेकर जनसंख्या से जुड़े ट्रेंड को समझने तक बिग डेटा हमें अपने शहरों को उनमें रहने वालों की जरूरतों के प्रती अधिक जिम्मेदार बनाने में मदद करता है लेकिन सस्टेनेबिलिटी के बिना इन सभी तकनीकों का कोई मतलब नहीं होगा स्मार्ट शेहर केवल तकनीकी रूप से उन्नत होने के बारे में नहीं है वे पारिस्थितिक रूप से संतुलित होने के बारे में भी है Sustainability यह सुनिश्चित करती है कि हम सिर्फ आज के लिए नहीं, बलकि आने वाली पीडियों के लिए भी शहरों का निर्मान कर रहे हैं यह अक्षे उर्जास रोतों का उप्योग करने, हरित क्षेतरों को बढ़ावा देने, कच्रे को कम करने और सारवजनिक परिवहन को प्रोथ साहित करने के बारे में है यह एक ऐसा शहरी वातावर्न बनाने के बारे में है, जहां विकास और प्रकृती एक साथ सामंजसे से मौझूद हो संक्षेप में तकनीक हमारे शहरों को स्मार्ट बनाने के लिए उपकरन प्रदान करती है, जबकि सस्टेनेबिलिटी यह सुनिश्चित करती है कि यह स्मार्टनेस हमारे पर्यावरन की कीमत पर न आए वे एक ही सिक्के के दो पहलू की तरह हैं, जो एक दूसरे के पूरक हैं और दोनों एक दूसरे को बेहतर बनाते हैं प्रोध्योगिकी और सस्टेनिबिलिटी स्मार्ट शेहर के विकास की आधाशिला हैं, जो नकेवल बेहतर बल्कि अधिक हरिद भविश्य का मार्ग प्रशस्त करते हैं तो भारत में शहरों के लिए भविश्य क्या है? जैसे ही हम आगे देखते हैं, हमें संभावनाओं से भरा नजारा दिखाई देता है उन शहरों की कलपना करें जो सिर्फ कंक्रीट के जंगल से अधिक हैं जीवन्त वादावरन की तस्वीर बनाएं जो हमारे जीवन को और बेहतर बनाते हैं ऐसे शहर जो स्मार्ट हैं, जो सस्टेनिबल हैं और जो सब को शामिल करते हैं हम सिर्फ हाइ स्पीड इंटरनेट और आटोमेटेड कच्रा संग्रह की बात नहीं कर रहे हैं हम एक ऐसे भविशे की कल्पना कर रहे हैं, जहां शहर अपने नागरिकों की जरूर्तों के अनुसार बनाये जाते हैं स्मार्ट शहर बनाने की बात हम कर रहे हैं ये शहरी केंद्र हैं जो अपने नाग्रिकों के जीवन को बेहतर बनाने और संसादनों को अधिक कुशलता से प्रबंधित करने के लिए तक्नीक और डेटा का लाब उठाते हैं भविशे के इन भारतिये शहरों में हो सकता है कि आप खुद को हरे भरे स्थानों से टहलते हुए पाएं जो कभी यातायात से ठसाठस भरे थे आप शायद एक ऐसी इमारत में रह सकते हैं जो अपनी बिजली खुद पैदा करती है और अपनी जरूरतों के लिए बारिश के पानी का उप्योग करती है आप अक्षे उर्जा द्वारा संचालित इलेक्ट्रिक वाहनों में शेहर के चारों और घुमेंगे लेकिन यह सिर्फ पर्यावरन के बारे में नहीं है यह लोगों के बारे में भी है स्मार्ट शहरों को समावेशी बनाने के लिए डिजाइन किया गया है जो यह सुनिश्चित करता है कि सभी नागरिकों उनकी उम्र, लिंग या आर्थिक स्थिती की परवाह किये बिना शेहर की सिवाओं तक पहुंच हो शिक्षा, स्वास्ते देखभाल, परिवहन, उप्योगिताएं ये सभी हर नागरिक के लाब के लिए मूल रूप से जूर सकते हैं शेहर अपने निवासियों से सीखेगा, उनकी जरूर्तों को पूरा करने के लिए ढलता और विक्सित होता रहेगा ऐसा शेहर होगा जो सोचता है, ख्याल रखता है लेकिन इस भविश्य तक पहुंचने के लिए हमें आने वाली चुनोतियों से पारपाना होगा स्मार्ट शहरों के लिए बुनियादी धांचे और तक्नीक में बहुत ज्यादा निवेश की आवशक्ता होती है हमें यह सुनिश्चित करना होगा कि इन शहरों का लाप सभी तक पहुंचे न कि केवल कुछ विशेशाधिकार प्राप्त लोगों तक फिर भी इसके पुरसकार बहुत बड़े है स्मार्ट शहर आर्थिक विकास को गती दे सकते हैं, रोजगार पैदा कर सकते हैं और हमारे जीवन की गुनवत्ता में सुधार कर सकते हैं वे हमारे शहरों को अधिक सस्टेनेबल और हमारे समाजों को अधिक समावेशी बना सकते हैं अंत में, जब हम अपने शहरों को फिर से सोचते हैं, तो हम सिर्फ इमारते नहीं बना रहे होते हैं हम एक भविश्य तियार कर रहे हैं ऐसा भविश्य जो smart, sustainable और समावेशी हो यह भारतियर शहरों का भविश्य है और यह एक ऐसा भविश्य है जिसके लिए प्रयास करना उचित है जैसे ही हम अपने शहरों को फिर से सोचते हैं हम सिर्फ इमारते नहीं बना रहे होते हैं, हम एक ऐसा भविश्य तियार कर रहे होते हैं, जो स्मार्ट, टिकाओ और समावेशी है.